Bing, Microsoft Bing से रिलेटेड एक काफ़ी कॉमन इशू है वेबसाइट का डी इंडेक्स हो जाना। ये है इशू नंबर एक। और दूसरा इशू है जब लोग ये कहते हैं कि हमारी वेबसाइट गूगल में तो इंडेक्स्ड है लेकिन बिंग में नहीं है। गूगल और बिंग दोनों अलग अलग सर्च इंजन्स हैं ऑब्वियसली, और अगर एक में वेबसाइट इंडेक्स्ड है तो बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि दूसरी में भी इंडेक्स्ड होगी। ये सोचना कुछ वैसा ही है जैसे आप आईफोन के लिए शिकायत करें कि भाई इसमें गूगल प्ले स्टोर इंस्टॉल नहीं हो पा रहा है। सो, आज के वीडियो में हम देखते हैं कि बिंग आखिर वेबसाइट्स को क्यों डी इंडेक्स कर देता है, कैसे आप अपनी वेबसाइट को बिंग में फिर से इंडेक्स कर सकते हैं, और साथ ही ये भी जानेंगे कि आखिर कोई वेबसाइट गूगल में इंडेक्स होते हुए बिंग में इंडेक्स कैसे नहीं हो पाती है। सूप तो सूप बोले, छलनी बोले जिसमें बहत्तर छेद। आई मीन बिंग को किस चीज़ का घमंड हो चुका है, देखते हैं एक मिनट में। पहले आप देखिए एक नया इंट्रो जो हमने अभी भी नया नया पकाया है। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net, और आज के वीडियो में हम ज़रा माइक्रोसॉफ्ट बिंग की खबर ले रहे हैं। सो, एक कॉमन मिस्टेक जो लोग बिंग के साथ करते हैं वो है उसे गूगल के साथ कंपेयर करना। जब आप बिंग के इश्यूज़ को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं या उन्हें समझने की कोशिश करते हैं तो सर्च इंजन्स के बेसिक्स को याद रखना चाहिए, लेकिन गूगल के बेसिक्स को भूल जाना चाहिए। लाइक क्रॉलिंग, ये एक बेसिक सर्च इंजन फंक्शन है, ऑपरेशन है। सो क्रॉलिंग का जो मीनिंग गूगल में है वही बिंग में होगा। गूगल और बिंग दो अलग अलग सर्च इंजन्स हैं और दोनों की इंडेक्सिंग और सर्च के लिए अप्रोच काफ़ी डिफरेंट है। गूगल हमेशा काफ़ी सिंपलिस्टिक, मिनिमलिस्टिक अप्रोच रखता है, वहीं बिंग अपने सर्च रिजल्ट्स पेज को बड़ी इमेजेस और ज़्यादा बेटर लुक वाले एड्स के साथ सजाना चाहता है। I mean I personally like style of Bing search results page. अब बिंग इस वक्त वेबसाइट्स को पनिश करने के मामले में उतना ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है जितना एक वक्त पर गूगल हुआ करता था। बट अब गूगल मशीन लर्निंग के यूज़ के जरिए, काफ़ी सारे एक्सपीरियंस और डाटा के जरिए काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को खुद ही सॉल्व कर सकता है, लाइक डुप्लीकेट कंटेंट या ख़राब बैकलिंक्स। इसलिए अब गूगल इन इश्यूज़ के लिए मैनुअल पेनल्टी नहीं देता है, वेबसाइट्स को डी इंडेक्स नहीं करता है। बट बिंग अभी भी गूगल के सर्च इंजन के सामने छोटा है, इसलिए ऐसे इश्यूज जिन्हें गूगल इग्नोर कर देता है, बिंग उनके लिए वेबसाइट्स को डी इंडेक्स कर देता है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, यही बार बार बिंग के इश्यूज को समझने में आपकी हेल्प करेगा। तो चलिए देखते हैं बिंग में वेबसाइट्स कैसे कैसे डी इंडेक्स हो सकती है। नंबर एक, योर होस्टिंग। एक्चुअली आपकी होस्टिंग रियल प्रॉब्लम नहीं होती है, बल्कि प्रॉब्लम का पार्ट होती है। सो, बिंग का क्रॉलिंग सिस्टम काफ़ी एग्रेसिव होता है, बार बार क्रॉल करता रहता है, और इस बिहेवियर की वजह से काफ़ी सारी होस्टिंग कंपनीज बिंग बॉट की आईपीज को ब्लॉक कर देती हैं ताकि होस्टिंग सर्वर के रिसोर्सेज बेकार में वेस्ट ना जाएं। बेकार में वेस्ट इज अ बेकार वर्ड।
नाउ अगर आपकी होस्टिंग कंपनीज भी इनमें से एक है और उन्होंने बिंग की आईपी को ब्लॉक कर रखा है तो आपकी वेबसाइट को बिंग इंडेक्स कैसे कर पाएगा? इस इशू को आप कैसे चेक करेंगे? आपको जाना होगा इस यूआरएल पर। टेक्निकल seo.com के काफ़ी सारे टूल्स की तारीफ मैं हमेशा करता रहता हूं और ये भी उनमें से एक है। यहाँ इस बॉक्स में आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल एंटर करना है और फिर यूजर एजेंट ड्रॉप डाउन में से आपको बिंग बॉट को सिलेक्ट करना है और फिर क्लिक करना है फेच। ये टूल आपकी वेबसाइट को बिंग बॉट का पजामा पहनकर क्रॉल करेगा और रिपोर्ट देगा। अगर उसमें 200 स्टेटस कोड दिखाई देता है यहाँ इस तरह से तो कोई इशू नहीं है आपकी वेबसाइट में, आप खुश हो सकते हैं। बट अगर यहाँ 200 की जगह कोई और स्टेटस कोड दिखाई देता है तो अपनी होस्टिंग कंपनी को कॉन्टैक्ट करिए और उन्हें कहिए कि बिंग बॉट के आईपी एड्रेस को वो अनब्लॉक करें ताकि आपकी वेबसाइट इंडेक्स हो सके। नंबर दो है कीवर्ड स्टफिंग। अगर आपकी वेबसाइट के कंटेंट में कीवर्ड स्टफिंग है तो बिंग आपकी वेबसाइट को डी इंडेक्स कर सकता है। कीवर्ड स्टफिंग लोग काफ़ी अलग अलग रीजंस की वजह से करते हैं। लाइक कुछ लोग seo में अभी नए हैं इसलिए किसी की गलत सलाह पर ऐसा कर लेते हैं। कुछ लोग ब्लैक हैट ट्रिक्स के धोखे में अपनी वेब पेज पे काफ़ी सारे कीवर्ड्स को स्टफ कर देते हैं और इनफैक्ट करीब पंद्रह साल पहले इस तरह की जो ट्रिक्स थी वो काम भी कर जाती थी, बट आज की तारीख में कीवर्ड स्टफिंग से कोई फ़ायदा नहीं होता है। गूगल ऐसे कंटेंट को इग्नोर कर देता है और बिंग उठा के पटक देता है। नाउ इस इशू को चेक कैसे कर सकते हैं? अपनी वेबसाइट के कंटेंट को ध्यान से देखिए और सोचिए कि आपने बेकार में मेहनत करके कीवर्ड क्यों स्टफ किए हैं, इन्हें हटाइए और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ब्लैक हैट seo पर हमारा एक बेहद यूजफुल वीडियो है, इसका लिंक टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी होगा, लेकिन हेडफोन लगाकर देखने हैं। नंबर तीन, डुप्लीकेट कंटेंट। गूगल जहां डुप्लीकेट कंटेंट के लिए कोई भी पेनल्टी अब नहीं देता है, वहीं बिंग आपकी वेबसाइट को डी इंडेक्स कर सकता है। मान लीजिए अगर आप किसी और वेबसाइट का कंटेंट अपनी वेबसाइट पर एज इट इज़ पोस्ट कर रहे हैं तो बिंग आपकी वेबसाइट को डी इंडेक्स कर सकता है। इस चीज़ को चेक करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता ही होगा कि आप या आपके राइटर्स इस तरह के कंटेंट को पोस्ट कर रहे हैं, तो आपको बस ऐसा करना छोड़ना होगा, कॉपी किए हुए पेजेस को हटाना होगा अपनी वेबसाइट से और फिर इसके बाद बिंग आपकी वेबसाइट को इंडेक्स कर लेगा। नंबर चार, कैनोनिकल इशू। ये भी एक टाइप का डुप्लीकेट कंटेंट इशू ही है। अगर आपकी वेबसाइट में ज़रा भी कंटेंट किसी और वेबसाइट से कॉपीड नहीं है, फिर भी इंटरनली आपकी वेबसाइट में डुप्लीकेट कंटेंट इशू एरर आ सकता है। पहला सीन तो ऐसा होता है कि किसी भी रीजन से आप अपने एक पेज के कंटेंट को काफ़ी सारे पेजेस में यूज करते हैं, जिसे बिंग बॉट डुप्लीकेट कंटेंट की तरह ट्रीट कर सकता है। और कई बार आपकी वेबसाइट के एक पेज को कई सारे यूआरएल से आपकी वेबसाइट के अंदर देखा जा सकता है, लाइक डब्ल्यू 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 और non W W W versions, H T T P और H T T P S versions, trailing slash और without trailing slash versions. But search engines के लिए ये सारे पेजेस अलग अलग हैं। तो ऐसे इश्यूज को हम सॉल्व कैसे कर सकते हैं? Canonical Tags को यूज करके। Canonical Tags search engine को बताते हैं कि भाई इतने सारे पेजेस में सेम कंटेंट ज़रूर है, लेकिन आपको इंडेक्स सिर्फ एक कैनोनिकल पेज को ही करना है। तो अगर आपकी वेबसाइट में Canonical Tags सही से यूज़ नहीं किए हुए हैं तो उन्हें लगाइए। और अगर आपको पता नहीं है Canonical Tags क्या होता है, या अगर आपको पता है बट उनका लॉजिक आपके लिए क्लियर नहीं है, तो इस वीडियो को जरूर देखिए।
इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर आपको Canonical Tags समझ में नहीं आते हैं तो पैसे वापस, money back guarantee, contact YouTube right now. Number 5 है स्पैमी बैकलिंक्स। ये भी इशू एक टाइम पर गूगल के साथ हुआ करता था, बट अब नहीं होता है। सो गूगल ने धीरे धीरे ख़राब बैकलिंक्स को पहचान कर उन्हें इग्नोर करना शुरू कर दिया, लेकिन बिंग अभी भी ख़राब स्पैमी और घटिया बैकलिंक्स को देखकर उखड़ जाता है और वेबसाइट्स को डी इंडेक्स कर सकता है। कमेंट, प्रोफाइल, सिग्नेचर टाइप की बैकलिंक्स या पीबीएन वाली बैकलिंक्स जो थोक के भाव में लोग बनाते हैं, उन्हें देखकर बिंग आपकी वेबसाइट को डी इंडेक्स कर सकता है। बैकलिंक्स के बारे में एक चीज़ वैसे भी सबको समझनी चाहिए कि जिन कॉमन वेबसाइट्स पर हर कोई बैकलिंक्स बना सकता है उन्हें देखकर गूगल क्यों इंप्रेस होगा। जस्ट इमेजिन अगर किसी डेट पर आप जा रहे हैं तो बंदी के लिए या बंदे के लिए फूलों का बुके लेके जाएंगे या सब्जी वाले के यहाँ से आधा किलो धनिया लेके जाएंगे। इंप्रेशन अच्छी चीज़ से पड़ता है या बस कुछ भी घास फूस की तरह बना लेने से। एनीवे, सो अगर आपकी वेबसाइट ऐसी ही ख़राब बैकलिंक्स से भरी हुई है तो उन्हें हटाइए। जितनी मेहनत उन्हें बनाने में आपने की है उससे ज़्यादा उन्हें हटाने में कीजिए और आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। नंबर 6, एफिलिएट साइट्स। ऐसी साइट्स जो सिर्फ प्रोडक्ट पेजेस के कंटेंट को as it is copy paste करके बनाती जाती हैं, जिनका इकलौता पर्पस ईमेल मार्केटिंग या किसी और तरीके से ट्रैफिक खींच के सेल जनरेट करना होता है, वो बिंग को पसंद नहीं आती हैं और बिंग इन्हें डी इंडेक्स कर देता है। इन दिस केस आपको अपने एफिलिएट बिजनेस को बंद करने की ज़रूरत नहीं है, आ, लेकिन आपको अपनी वेबसाइट के कंटेंट को ज़रूर यूनिक बनाना होगा। एफिलिएट बिजनेस करिए, लेकिन वेबसाइट के पेजेस में कंटेंट यूजफुल और यूनिक रखिए, जिससे सर्च इंजन्स को भी आपकी वेबसाइट को इंडेक्स करने में कोई फ़ायदा मिले। नंबर 7 है डोरवे पेजेस। कई वेबसाइट में लोग बहुत सारे ऐसे पेजेस बना लेते हैं जो अलग अलग सिटीज़ या अलग अलग कीवर्ड्स को टारगेट करने के लिए बनाए जाते हैं। स्पेसिफिकली इन पेजेस में कंटेंट 90-95% सेम होता है, सिर्फ सिटी का नाम या सर्विस का नाम चेंज किया हुआ होता है। इन पेजेस का टारगेट अलग अलग सिटीज़ वाइज जो ट्रैफिक आता है उसको अट्रैक्ट करना होता है। सर्च इंजन के हिसाब से ये page poor quality near duplicate content वाले होते हैं और बिंग ऐसे पेजेस के लिए वेबसाइट्स को डी इंडेक्स कर सकता है। इसका सोल्यूशन है, या तो आप ऐसे सारे पेजेस में यूनिक कंटेंट रखिए या फिर इन डोरवे पेजेस को हटा दीजिए। सो ये थे वो टॉप 7 reasons जिनकी वजह से बिंग आपकी वेबसाइट को डी इंडेक्स कर सकता है और साथ ही में उनका सोल्यूशन। इन इश्यूज को सॉल्व करिए और अपनी वेबसाइट को बिंग पर वापस लाइए। Thank you so much for watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net and I will see you next time. Take care.